तो आइए सर, अब हम लोग देखने वाले हैं इस पार्ट में कि लॉ कैसे कवर करना है। क्विक रिव्यू, आप लोगों ने अगर इसकी पहली वीडियो नहीं देखी, this is the part two, part one जरूर देखिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, do click on that link and watch part one first and then come to this video, right. आइए सर, लॉ कैसे कवर करना है। देखिए लॉ मैं खुद पढ़ाता हूँ सर, मैं आपको कुछ बातें इसके बारे में बता दूँ सर। बहुत बेसिक डिवीजन बिजनेस लॉ है, कंपनी लॉ है, एथिक्स एंड कॉम है, right. This is easy money, but सबसे ज़्यादा बच्चे इसी के अंदर कम स्कोर करके आते हैं। This is very easy money और सर हमें इसे सबसे पहले चेज करना चाहिए। एथिक्स वन डे अफेयर है सर, अगर आपने कोचिंग ली हुई है कहीं पे, it's a one day affair, that's it. रट्टा मारना है, लिख के आना है, रट्टाफिकेशन प्लस अंडरस्टैंडिंग अगर हो गई है तो अब सर अच्छी प्रेजेंटेशन लेने हैं and is equal to good marks. Is that clear? रट्टा मारो भाई। और एक बात, नलायक मत बनो, किसी भी किताब से मत पढ़ो, किसी भी किताब से मत पढ़ो सर एथिक्स और कम्युनिकेशन। एक ही बुक है जो हमारी बाइबल है, कुरान है, गीता है, गुरु ग्रंथ साहिब है, और वो है सर हमारी इकलौती प्रैक्टिस मैनुअल। एथिक्स का एक एक क्वेश्चन आप लोग ने करके जाना है, एक एक क्वेश्चन। आपने सर एक भी क्वेश्चन छोड़ा, याद रखना icai, इसको जरा ध्यान से देखें sir, this is I, that is you, this is C A and this is again I. तुम icai के पीछे और सी ए तुम्हारे पीछे, टू मच फन, राइट। आपने अगर सर क्वेश्चन छोड़ा ये सोच के कि भाई ये नहीं आएगा, ये तो कोई बात नहीं, सर सोचो icai भी ये सोच रहा है कि तुम ये सोच रहे हो कि ये नहीं आएगा, और फिर वो जरूर आएगा, और फिर बेटा एग्जाम में होगा धप्पा, राइट। एक भी क्वेश्चन प्रैक्टिस मैनुअल का ना छूट जाए एथिक्स और कॉम का, भाई साहब पाप चढ़ेगा पाप। एक भी क्वेश्चन अगर छोड़ दिया आपने किसका, एथिक्स और कॉम का। So please for God sake एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, राइट। एथिक्स कॉम तैयार सर, बल्ले बल्ले। हाँ जी, क्या बोला मैंने? बोलो बेटा मेरे साथ साथ बोलो, एंजॉय करो सर वीडियो को। क्या बल्ले बल्ले सर, ये जो बल्ले बल्ले है ना, ये मैंने क्यों करी भाई? इसलिए क्योंकि 40 नंबर हो चुके हैं इन प्रीवियस क्वेश्चन। देखिए जो मैंने शुरू में डिस्कस किया था study material practice manual RTP suggested answer part one में, वो जितना कंटेंट मैंने आपको उसके अंदर बताया था कि कौन कौन सा कवर करना है, कैसे कैसे कवर करना है, वो तो आपने फॉर श्योर कवर करना ही है। और सर उसके बाद आप सोचिए सर 40 नंबर आपके पास इन है पीएम के साथ साथ। Then coming to business law, sir business law में मैं आपको ये सजेशन देना चाहता हूँ कि यहाँ थोड़ा ना सिलेक्टिव हो जाओ। सिलेक्टिव इन द सेंस, आप सर ग्रेचुटी देख लो, आप बोनस देख लो, आप सर ईपीएफ देखो, या फिर आप नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट देखो। गिने चुने टॉपिक में से क्वेश्चन आता है, अगर मैं ग्रेचुटी की बात करूं सर, एलिजिबिलिटी में देख लो, डिस्क्वालिफिकेशन में देख लो, बहुत गिने चुने टॉपिक में से क्वेश्चन आता है। पहले उन क्वेश्चंस को तैयार करें। प्रैक्टिस मैनुअल बच्चों मैं कैसे बताऊं आपको, मैं लॉ पढ़ा रहा हूं बच्चों को और मैं सर उन्हें पूरा प्रैक्टिस मैनुअल पढ़ाता हूँ, लो जी पढ़ना है एक एक क्वेश्चन, पहले कॉन्सेप्ट पूरा समझा दिया, उसके बाद एक एक क्वेश्चन रीड करा दिया, सर ये ये है, इसके अंदर ये ये वाला क्वेश्चन ऐसे आया है। और देखना बच्चों आप हैरान हो जाओगे, जिस चैंपियन बुक से आप लोग पढ़ते हो ना सर, और फिर आप कहते हो कवरेज हो गई, फिर आप प्रैक्टिस मैनुअल खोल के देखते हो, फिर बेटा होता है धप्पा, फिर मन से आवाज आती है हो हो, और फिर वो हॉ के साथ क्या निकलता बीप, ये क्वेश्चन तो मुझसे होगा ही नहीं, बीप, ये तो मुझे आता ही नहीं, बीप, ये कहाँ से आ गया, बीप आउट ऑफ कोर्स है। आउट ऑफ कोर्स नहीं है नलायको, आउट ऑफ साइट है, आउट ऑफ साइट, राइट। तो प्लीज जो भी आप बिजनेस लॉ में पढ़ें, आप चाहे क्वेश्चन बेस्ड पढ़ना शुरू कर दें, लेकिन पीएम पूरी कवर करके जाएं। आप यहाँ थोड़े से सिलेक्टिव हो सकते हैं, अगर वो क्वेश्चन पीएम में नहीं आया हुआ है एक particular topic, you may skip it. Disclaimer, disclaimer भाई, डिस्क्लेमर भाई, अपने रिस्क पे छोड़ रहे हो, ठीक है, कहीं वहां लिख के आ जाओ बाबा नीरज की वीडियो देखी थी और बाबा नीरज जी कह रहे थे कि छोड़ दो, नहीं, अपने रिस्क पे छोड़ रहे हो। लेकिन हाँ, मैं बोल सकता हूँ कि येस, आप कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा सिलेक्टिव स्टडी कर सकते हैं, पीएम बेस्ड स्टडी कर सकते हैं। आप पीएम से क्वेश्चन मार्क कीजिए, उसका टॉपिक पढ़िए, उस क्वेश्चन को तैयार कीजिए। अगर इतना भी आप कर लेते हैं सर, ग्रेचुटी, बोनस, ईपीएफ और आपका नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में बहुत हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में तो सर मैं आपको बोलूँगा एक बात ज़रा सुन लीजिए, इनके डेज कितने लगाने हैं। जैसे एथिक्स में एक दिन लग गया और सर आपका कम्युनिकेशन में एक दिन लग गया, ठीक है। उसके बाद आपने सर बिजनेस लॉ में maximum four days, that's it, maximum है four days, maximum upper limit, तो छः दिन आपके यहाँ पे खत्म हो गए। कंपनी लॉ में सर मैक्सिमम वही फोर टू फाइव डेज। और याद रखिएगा थोड़ा सा बिजनेस लॉ मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लोग कहाँ पे कवर करके आ जाएं। सर बिल्कुल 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 सही पकड़ा है सर, वो जो अकाउंट्स वाली वीडियो मैंने आपको बताया था ना वीडियो में, तभी बोल रहा हूँ, अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी तो पहले उसे देख के आए, राइट। तो जैसा मैंने आपको वहाँ बताया था, आप वहाँ पे साथ साथ थोड़ा थोड़ा अकाउंट्स के साथ साथ थोड़ा सा बिजनेस लॉ वहाँ कवर करके आ जाएँ। सो मान लेते हैं सर ये जो बिजनेस लॉ हमने चार चार पाँच दिन बोला था, बिजनेस लॉ हमने चार दिन बोला था, ये अब लेगी हमारे तीन दिन, क्योंकि सर हमने एक दिन वहीं पे निकाल लिया है। सो तीन दिन ये कंपनी लॉ चार से पाँच दिन यानी लगभग आठ दिन हो गए, और सर दो दिन ये दस दिन में आपकी लॉ खत्म। बोल दो बेटा बल्ले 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 बल्ले। वो बीबी से याद आया, ये फालतू की वीडियोस देखना बंद करो, गाली गलौज देखना तुम्हें बहुत मजा आने लग गया। मैंने देखा है इंडिया का यूथ कहाँ जा रहा है आजकल। चलिए लीव it sir, अब हम लोग आगे चलते हैं और सर हमारा लॉ जो है वो यहाँ पे ख़त्म हो गया है। कॉस्टिंग एफएम बच्चों, कॉस्टिंग एफएम सेम प्रोसीजर जो मैंने आपको अकाउंट्स के लिए बताया था, कैसे उसके क्वेश्चंस लिखने हैं, कैसे उसको कवर करना है, सेम प्रोसीजर बिल्कुल आप वो फॉलो करें। बस कॉस्टिंग एफएम में थ्योरी पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। देखिए मैंने थ्योरी कैसे कवर करी थी मैं आपको बता सकता हूँ, और मैं अपने मार्क्स भी आपके साथ डिस्क्लोज करने को तैयार हूँ सर। मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता, मुझे लगता है मेरे छोटे भाई बहन हैं, मेरे छोटे दोस्त हैं, उनके साथ शेयर करने से कुछ बम थोड़ा ना फूट जाएगा। ठीक है, थोड़े नंबर बेकार ही आए थे बट ठीक है, मुँह दिखाने लायक थे। I scored sixty eight marks in costing F M.
मेरे टाइम पे, यानी अभी बस थोड़े साल पहले, यानी कि 2007 में, right sir. So I scored 68 marks and sir मैं तो भाई देखो बहुत सिंपली बात, एक बहुत सिंपल बात बताता हूँ, मैं तो बहुत हार्ड वर्किंग था, बहुत ज़्यादा। मैं इसमें कोई अपनी तारीफ़ या वो नहीं कर रहा, मैं वैसे बहुत मतलब थोड़ा इंटेलिजेंट मैं थोड़ा सा कम हूँ, मुझे चीज़ें थोड़ी लेट समझ आती है, लेकिन वो कच्चा तवा वो होता है ना, पतला तवा मोटा तवा, तो मैं थोड़ा मोटा तवा टाइप हूँ, गर्म लेट होता हूँ, लेकिन सर एक बार गर्म हो गया, यानी एक बार मोटा तवा गर्म हो गया तो भाई फिर वो बहुत देर तक गर्म रहता है। तो मैं ऐसे ही था, मैंने खुद सर दीवार में टक्कर मार मार के सीखा है कि कैसे भाई साहब दीवार को तोड़ना है, कहाँ पे वीक है। तो कॉस्टिंग एफएम मैंने क्या किया था सर, ऑल्दो मैंने कॉस्टिंग एफएम की एक डिटेल्ड सेल्फ स्टडी वीडियो बना रखी है, आप वो भी देख सकते हैं। आप सर्च करिए how to study cost F M C I P C C, सबसे पहले आपको यही कलाकार वहाँ पर नजर आएगा। Just watch that video. अच्छा मैं क्या करता था, मैंने तो भाई एक बुक ली थी, वो बुक का भी मैंने रेफरेंस उसी वीडियो में दे रखा है, आप देख लीजिएगा। तो मैंने क्या किया, मैंने सर स्टार क्वेश्चंस निकाल लिए। स्टार क्वेश्चन कौन से सर, ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम में बहुत बार आए हुए हैं थ्योरी में, चाहे वो कॉस्ट था चाहे वो एफएम था। एंड मैंने उसके बाद सर प्रॉपर एक रजिस्टर बनाया थ्योरी का, जिसमें मैं क्या करता था, चाहे मैं कोई सब्जेक्ट पढ़ रहा हूँ, रोज चार पाँच चार पाँच क्वेश्चन याद कर करके लिखता था, रोज चार पाँच चार पाँच क्वेश्चन याद करके लिखता था, और कॉन्टिन्यूस रिवीजन में उसकी करता रहता था। कॉन्टिन्यूस रिवीजन, आज पाँच छः क्वेश्चन लिखे, ठीक है जी, उसके बाद पुराने वाले याद करो, बहुत अपनी हैंड राइटिंग में सजा सजा के, जस्ट लाइक सजना है मुझे सजना के लिए, बड़े बड़े प्यार प्यार से एकदम लुत्फ ले लेके मैं उसको सर लिखा करता था। And I completely enjoyed it. और उसके बाद मतलब उसमें मुझे मतलब काफ़ी मदद भी मिली जब मैंने पेपर में देखा कि यार ये तो बिल्कुल सिंपल सिंपल चीज़ें हैं जो मतलब मैं पढ़ के आया हूँ, तो उसकी बहुत मदद भी मिली थी। सो थ्योरी पे I really worked very hard और सब बहुत अच्छा मुझे वहाँ पे जाके इसका रिजल्ट भी मिला था। अगर आप लोग भी ऐसे कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। कोई भी आप बुक उठा लीजिए, आजकल सारे टीचर्स क्या करते हैं सर, icai की पीएम उठाई छाप दी पूरी की पूरी। तो एक बार आप बस कंफर्म कर लीजिए सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से, उनको प्रॉपर ढंग से एक सब्जेक्ट की तरह लीजिए। भाई तीस नंबर कम थोड़ना होते हैं, तो उसको प्रॉपर एक सब्जेक्ट की तरह लोगे भाई ये सब्जेक्ट, और सोचो आसान है। आसान कैसे है सर, कहाँ आपको सर कॉस्टिंग के सत्तर नंबर के लिए प्रैक्टिकल के लिए लंबे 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 क्वेश्चन करने हैं, और कहाँ सर यहाँ थ्योरी में छोटी सी पतली सी एकदम सोनाक्षी सिन्हा तो नहीं, अब तो करीना कपूर भी नहीं, चलो कोई भी जीरो फिगर आप ले लो, एकदम पतली सी किताब पढ़नी है, है ना। So please just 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 do it sir, ये है बहुत ज़्यादा ज़रूरी कॉस्ट एफएम का मॉड्यूल आपके लिए जो मैं आपको तरीका बताया, राइट। सो बच्चों इस तरीके से अब कॉस्ट एफएम में टाइम कितना लगाना है सर, आपको मैं थोड़ी सी यहाँ पे छूट दे रहा हूँ, आप बारह से चौदह दिन, मैक्सिमम बारह से चौदह दिन, तो अकाउंट्स में दस दिन लग गए, लॉ में दस दिन लग गए, यहाँ पे सर हमारे लगभग चलो तेरह दिन लग गए, ठीक ठीक लगा लिया, यानी लगभग हमारा एक मंथ यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। और अब एक ही बवाल सब्जेक्ट बचा है हमारे पास जो मैं पढ़ाता हूँ, जो मेरा फेवरेट है, I am in you know I am just in love with this subject. Whenever I have given the exam, I have scored more than 60 marks in this exam, whether it was my BCom, my MCom, my MBA, my LLB or CIPCC, CS Executives, CA Final. I am in completely love with this paper, जिसका नाम है टैक्स।
राइट। तो अब टैक्स की कवरेज कैसे होनी है सर, मैं इस पे बात करूंगा। और, और, और इस वीडियो में मैं अपने आप को बहुत शॉर्ट रखूंगा कि टैक्स की कवरेज कैसे होनी है। हाँ, अगर मिला वक्त, अगर मिला वक्त तो जुल्फ तेरी सुलझाऊंगा, आज उलझा हूं इस वक्त को सुलझाने में। चलो एक शेर याद आ गया था, बोल दिया, और मुझे पता है आप लोगों को समझ नहीं आएगा, आप लोग यंग जनरेशन हो, आप लोग एमिनेम वाली जनरेशन हो और आप लोगों को कुछ और ही बातें समझ आती है। बट एनीवेज सर, तो अगर मिला वक्त तो सर मैं आप लोगों के लिए डिटेल्ड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा how to study tax पे, बट अभी मैं उसका ओवरव्यू ज़रूर दे सकता हूँ कि आपने उसको कैसे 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 कवर करना है, right. So how to cover tax after studying accounts, law, cost F M. और हाँ, एक बात मैं यहाँ पे आपसे ज़रूर कर लूँ, कई स्टूडेंट्स कई बार बोलते हैं कि सर अगर ना मैं ना इस तरीके से पढ़ूंगा ना तो ना मैं ना सब कुछ भूल जाऊंगा, एंड तक आते आते अकाउंट तो मैंने तीस दिन पहले पढ़ा था, अब तो पक्का ही सब कुछ गुल होगा। अरे नहीं मेरे भाई, रजिस्टर देखेगा तो याद आ जाएगा, इतनी टेंशन ना लिया करो ज़िंदगी में। अगर आपने पहली बार बहुत सॉलिड तरीके से मेहनत करी है, नोट्स बनाए हैं, कॉन्सेप्ट रजिस्टर बनाया है, एक क्वेश्चन हाथ से सॉल्व हुआ है, तो आप नहीं भूलेंगे। अगर आपने हवाई यात्रा करी है, ओहो अच्छा ये भी बोलते हैं हमारे जाट भाई, यू भी होगो, यू भी होगो और यू भी होगो, फिर एग्जाम में जाके क्या होता है, यू का होगो, है ना बेटा। तो प्लीज़ अगर आपने पहली बार बहुत मेहनत करी है, यू भी होगा यू भी होगा नहीं किया है, एक एक चीज़ हाथ से सॉल्व करी है, उस पर मेहनत करी है, उस पर कुछ लिखा है, उस पर नोट्स बनाए हैं, तो definitely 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 you are going to rock my dear friend, you are going to rock. नहीं भूलोगे आप लोग, ठीक है। और याद रखिएगा सर, जब आप लॉ पढ़ रहे थे तो आपने कॉस्ट एफएम को अपना माइनर बनाया होगा, पहली वीडियो की स्ट्रैटेजी है ना, और जब कॉस्ट एफएम पढ़ रहे थे तो आपने टैक्स को अपना माइनर बनाया होगा। तो ये माइनर माइनर खेल के ही आप आधा गेम कर जाओगे सर। मान लेते हैं सर कॉस्ट एफएम जब आपका मेजर था तो टैक्स आपका माइनर था, और टैक्स में माइनर में आप काफ़ी चीज़ें कवर कर सकते हो, जैसे कि एक्साइज, जैसे कि आपका सीएसटी, जैसे कि आपका कस्टम। ये सब चैप्टर थोड़ा ना है, ये चैप्टर के नाम पे कलंक है, कलंक, और फ्री के नंबर बटेंगे सर इसमें। तो ये चारों चैप्टर मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जब बैठे बैठे क्या हुए, करना है कुछ काम, कॉस्टिंग से बचने के लिए चलो ले टैक्स का नाम, तो उठाया टैक्स और शुरू कर दिया सर, है ना। तो वो ये तो चारों एकदम साइड साइड होते हैं ना, जैसे साइड हीरोज हैं ये तो। एक्साइज आठ नंबर का आता है, फ्री के नंबर होते हैं। सी एस टी सर आपका चार से आठ नंबर का कभी कभी आ जाता है, फ्री के नंबर होते हैं। कस्टम तो चार नंबर ऐसे कहते हैं भाई देखो ये वाला क्वेश्चन पूछेंगे प्लीज़ पढ़ के आना, और आप करके नहीं जाते हो। ऐसी वैट है चार नंबर का आता है। तो ये तो आपके कॉस्टिंग वाले डेज में कंप्लीट हो जाना चाहिए। जैसे ही आप लोग टैक्स शुरू करें, सबसे पहले क्या करना है, वो हम देखेंगे अगली वीडियो में। This was part 2। Part 3 का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और उस डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके पार्ट 1, पार्ट 3 जो भी आप देखना चाहते हैं ज़रूर देखिए। And if you like this video please give it a thumbs up, and if you haven't subscribe the channel yet do subscribe by clicking on the red button जो बिल्कुल साइड में है जिस पे लिखा हुआ है सब्सक्राइब। और हाँ, दो दो बार मत दबाया करो, कभी कभी दबाओ ले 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 ले, वो अनसब्सक्राइब हो जाता है ना, फिर तो एक ही बार दबाओ बस, सब्सक्राइब करें और आए अगली वीडियो पे चलते हैं, part 3 how to prepare taxation. Yo.